Hello friends, Jagran Josh dot com के इस वीडियो में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं syed सौबान। आज के इस वीडियो में हम जानेंगे कि आज के Current Affairs से क्या कुछ सवाल बनाए जा सकते हैं, उनके सही जवाब क्या होंगे और साथ ही साथ उनसे रिलेटेड कुछ की फैक्ट्स के बारे में भी बात करेंगे। साथ ही साथ इस वीडियो के एंड में आपको एक सवाल देंगे जिसका जवाब आपको हमें कमेंट बॉक्स में लिखकर देना होगा। तो चलिए शुरू करते हैं पहले सवाल के साथ।
इंडियन ऑयल कॉरपोरेशन यानी कि जो आईओसी है वो देश के पहले ग्रीन हाइड्रोजन संयंत्र को निम्न में से किस जगह लगाएगी? इसका सही जवाब ऑप्शन बी मथुरा। तो भारत की सबसे बड़ी तेल कंपनी इंडियन ऑयल कॉरपोरेशन भविष्य में स्वच्छ ऊर्जा यानी कि क्लीन एनर्जी की बढ़ती मांग को पूरी करने के लिए अपनी मथुरा रिफाइनरी जो है वो देश में लगाएगी और वो पहला जो है वो ग्रीन हाइड्रोजन संयंत्र स्थापित वहीं पर करने वो जा रही है। आईओसी के अध्यक्ष श्रीकांत माधव वैद्य ने कहा कि देश की सबसे बड़ी पेट्रोलियम कंपनी ने एक रणनीतिक ग्रोथ योजना तैयार करी है, जिसका मकसद ये है कि अगले 10 साल में पेट्रोकेमिकल्स, हाइड्रोजन और इलेक्ट्रिक मोबिलिटी में पैठ बनाने के साथ ही अपने मुख्य रिफाइनिंग और ईंधन विपणन व्यवसायों पर ध्यान केंद्रित करा जाएगा। बढ़ते हैं अगले सवाल पर। तो अगले सवाल क्रिकेट की दुनिया से। आईसीसी की तरफ से जारी ताज़ा रैंकिंग में निम्न में से कौन सी भारतीय महिला खिलाड़ी वनडे रैंकिंग में शीर्ष पर पहुंच गईं? इसका सही जवाब ऑप्शन ए मिताली राज। दोस्तों आपको बता दें कि भारतीय महिला क्रिकेट टीम की टेस्ट और वनडे कप्तान मिताली राज फिर से एक दिवसीय क्रिकेट में दुनिया की नंबर एक बल्लेबाज बन गई हैं। उन्होंने वेस्टइंडीज़ की स्टेफनी टेलर को पछाड़कर ये उपलब्धि हासिल की है। अभी कुछ दिन पहले ही आपको हमने यहाँ पर चर्चा भी की थी और वहाँ पर ये बताया था कि कैरेबियन महिला बल्लेबाज टेलर ने वनडे में पहला स्थान प्राप्त कर लिया था, लेकिन आईसीसी की ताज़ा जो रैंकिंग अभी आई है उसमें एक बार फिर से मिताली राज ने बाजी मार ली है और वो एक दिवसीय क्रिकेट में पहली रैंक पर पहुंच गई हैं। बढ़ते हैं अगले सवाल पर, लेकिन उससे पहले एक सूचना।
हमारी वेबसाइट JagranJosh.com पर अगर आप Current Affairs पढ़ना चाहते हैं तो आपको अपने ब्राउजर में टाइप करना है www.jagranjosh.com, जिसके बाद आपको हमारी वेबसाइट का होम पेज नजर आएगा। इसके बाद आपको Current Affairs के टैब पर जाना है। जब आप Current Affairs टैब पर क्लिक करेंगे तो आपको कुछ इस तरह से पेज नजर आएगा। अगर आप कैटेगरी वाइज Current Affairs पढ़ना चाहते हैं तो आप अपनी पसंद के हिसाब से कोई भी कैटेगरी चूज कर सकते हैं, जिसमें latest, national, international, sports, technology और इकोनॉमी जैसी कैटेगरीज मौजूद हैं।
बढ़ते हैं अपने अगले सवाल की तरफ। संयुक्त राष्ट्र के किस पूर्व महासचिव को हाल ही में एक बार फिर अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति, जिसे कहते हैं आईओसी के नाम से आप सभी जानते हैं, उसके आचरण आयोग का अध्यक्ष चुना गया? इसका सही जवाब ऑप्शन सी बान की मून। तो संयुक्त राष्ट्र के पूर्व महासचिव बान की मून को हाल ही में एक बार फिर से अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति के आचरण आयोग का अध्यक्ष चुन लिया गया है। आईओसी के सत्र के दौरान उन्हें इस पद पर दोबारा चुना गया है। दक्षिण कोरिया के 77 साल के राजनीतिज्ञ और राजनयिक बान की मून साल 2017 से इस पद पर हैं। वो चार साल के एक और कार्यकाल के लिए इस पद पर अब रहेंगे। आईओसी से 2019 में सदस्य के रूप में जुड़ने वाला कोस्टारिका की लॉरा चिंचिला आचरण आयोग की नई सदस्य होंगी। बढ़ते हैं अगले सवाल पर। हाल ही में किस देश ने हज में शामिल होने वाली महिलाओं के लिए पुरुष अभिभावक की आवश्यकता को हटा दिया है? इसका सही जवाब ऑप्शन सी, सऊदी अरब। तो सऊदी अरब ने 18 जुलाई 2021 को हज में शामिल होने के लिए महिलाओं के लिए पुरुष अभिभावक की आवश्यकता को हटा दिया है। इससे पहले किसी पुरुष का साथ होना किसी महिला के साथ ज़रूरी था, तभी वो हज कर सकती थी। सरकार के मंत्रालय ने ये कहा है कि लोग इस साल हज के लिए अपना ऑनलाइन पंजीकरण करवा सकते हैं, जिनमें बिना पुरुष अभिभावक के महिला भी शामिल हैं। हज में भाग लेने वाली महिलाओं के लिए पुरुष अभिभावक की आवश्यकता को समाप्त करने के इस कदम का महिला तीर्थयात्रियों ने स्वागत भी किया है। यह राज्य में महिलाओं के अधिकारों के विस्तार से सऊदी अरब के अन्य प्रयासों का एक अन्य अनुसरण है। तो इस बार का जो हज किया हुआ है, पूरा हुआ है, तो वहाँ पर जो भी महिलाओं ने अप्लाई किया होगा तो उन लोगों को किसी भी मेल कैंडिडेट की ज़रूरत नहीं थी। तो अभी जो इस बार हज हुआ है वहाँ पर ये लागू किया गया था। बढ़ते हैं अगले सवाल पर। हाल ही में किस देश में मंकी बी वायरस से मानव के संक्रमित होने का पहला मामला सामने आया? इसका सही जवाब ऑप्शन ए चीन। तो हाल ही में चीन में मंकी बी वायरस जिसे कहा जा रहा है उसे मानव के संक्रमित होने का पहला मामला सामने आया है। मंकी बी वायरस मैकॉक बंदरों में पाया जाता है। वो अल्फा पीसा वायरस एनज्यूटिक जो है यानी ये, ये मूल रूप से इनमें पाया जाता है और सर्वप्रथम इसकी पहचान 1932 में की गई थी। इंसानों में ये वायरस मैकॉक बंदरों के काटने, खरोंचने या संक्रमित बंदर की लार, मलमूत्र आदि के संपर्क में आने से भी फैलता है। बढ़ते हैं अगले सवाल। सवाल है एडीबी यानी कि एशियाई विकास बैंक ने चालू वित्त वर्ष के लिए भारत के आर्थिक विकास के अनुमान को 11% से घटाकर कितने प्रतिशत कर दिया? इसका सही जवाब 10%। तो यहाँ पर आपको बता दें कि एशियन डेवलपमेंट बैंक ने चालू वित्त वर्ष के लिए भारत के आर्थिक विकास के अनुमान को 11% से घटा करके 10% कर दिया है। ये डाउनग्रेड कोरोना वायरस की जो दूसरी लहर आई थी उसके प्रतिकूल प्रभाव को ध्यान में रखते हुए किया गया है। वहीं 2022 और 23 के लिए यह अनुमान को 7% से 7.5% कर दिया गया है और क्योंकि उस समय तक जो है अधिकांश आबादी का टीकाकरण हो जाएगा और आर्थिक गतिविधियां भी सामान्य हो जाएंगी। बढ़ते हैं अगले सवाल की तरफ। भारत के पेट्रोलियम और प्राकृतिक गैस मंत्रालय ने देश में ऑटो ईंधन की बिक्री के लिए कितनी कंपनियों को मंजूरी दी है? इसका जो सही जवाब है वो है ऑप्शन डी सात। तो भारत के पेट्रोलियम और प्राकृतिक गैस मंत्रालय ने देश में ऑटो ईंधन की बिक्री के लिए सात कंपनियों को मंजूरी दी। ये नई स्वीकृतियां जो हैं वो परिवहन ईंधन के विपणन के लिए प्राधिकरण के लिए आसान दिशा निर्देशों के तहत आती हैं, जिन्हें वर्ष 2019 में संशोधित किया गया था। इन मानदंडों के तहत रिलायंस इंडस्ट्रीज आरआईएल को मंजूरी दी गई। असम सरकार के उपक्रम असम गैस कंपनी को भी ईंधन खुदरा बिक्री के लिए मंत्रालय से मंजूरी मिल गई। ऑनसाइट एनर्जी, जिसे वर्ष 2020 में गठित किया गया था, उसे भी ऑटोमोबाइल ईंधन बेचने का अधिकार मिला है। अब वो सवाल जिसका जवाब हमने आपसे पिछले वीडियो में पूछा, नेल्सन मंडेला दिवस निम्न में से किस दिन मनाया जाता है? तो सही जवाब है अठारह जुलाई। आप में से बहुत सारे दोस्तों ने सही जवाब दिया है। तो नेल्सन मंडेला को आप कौन नहीं जानता है, सभी जानते हैं। तो नेल्सन मंडेला इंटरनेशनल डे मनाया जाता है अट्ठारह जुलाई को। और जो है ये दिन अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर लोकतंत्र के लिए संघर्ष और दुनिया भर में शांति की संस्कृति को बढ़ावा देने में नेल्सन मंडेला के योगदान को सम्मानित करने के लिए मनाया जाता है। नेल्सन मंडेला दिवस सभी के लिए कार्रवाई करने और परिवर्तन को प्रेरित करने का अवसर है। अब एक सवाल आपके लिए जिसका जवाब आपको हमें कमेंट बॉक्स में लिखकर बताना है, मून लैंडिंग डे निम्न में से किस दिन मनाया जाता है? आपके ऑप्शंस 12 जनवरी, 20 जुलाई, 11 अगस्त या 10 मार्च। दोस्तों अगर ये वीडियो आपको पसंद आया हो तो इस वीडियो को ज़रूर लाइक करके अपने दोस्तों के साथ शेयर भी करें और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर सब्सक्राइब करें और देखते रहें JagranJosh डॉट कॉम।